हेलो फ्रेंड्स, देखिए यहाँ पे हम देखने वाले हैं DRDO के लिए मैथमेटिक्स के क्वेश्चन देखेंगे जो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे आपके एग्जामिनेशन के लिए। तो देखिए क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन देखिए सबसे पहले दो वर्ष के लिए पाँच परसेंट प्रति वर्ष पर निवेशित राशि के साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज का अंतर पंद्रह है, राशि ज्ञात कीजिए। ठीक है, इंग्लिश में देखिए, the difference between the simple interest and the compound interest on the amount invested at five percent annum for two years in rate fifteen, find out the amount. तो चलो इसको कैसे करते हैं, देखो सबसे पहले तो हम वैल्यू लिख लेते हैं। वैल्यू क्या है वो देखिए, टाइम जो है आपका वो दे रखा है टू ईयर, ठीक है, टाइम दो साल दे रखा है, रेट दे रखी है आपको पाँच परसेंट की, पाँच परसेंट की। उसके बाद देखिए क्या है, अंतर देखा है तो जो अंतर होता है वो उसको डी से डिनोट करते हैं। डी बराबर कितना होता है पंद्रह, मतलब ये अंतर होता है वो किसका होता है, एस आई और सी आई का अंतर होता है। ठीक है, तो राशि ज्ञात कीजिए, मतलब वो आपको क्या फाइंड करवा रहा है, पी। ठीक है, अब देखिए कैसे करेंगे, देखिए यहाँ पे देखो कैसे करेंगे, एक फॉर्मूला होता है वो मैं लिख दे रहा हूँ अंतर वाला, जब दो साल के लिए अगर वो बोले तब, ठीक है, तो क्या करेंगे, डी बराबर P R square upon hundred square. ठीक है, ये फॉर्मूला लगाएंगे हमेशा दो साल के लिए अगर बोले कि डिफरेंस दिया हो ऐसा ही हो सी का, तब ये वाला फॉर्मूला लगाएंगे। तो यहाँ पे देखो डी बराबर आपको दे रखा है पंद्रह, तो पंद्रह लिख दिया। पी कितना दे रखा है, पी तो हमें निकालना है, आर कितना है, आर हमारा पाँच परसेंट है, तो पाँच का स्क्वायर करेंगे तो पाँच इंटू पाँच कर देंगे, एंड हंड्रेड स्क्वायर करेंगे तो हंड्रेड इंटू हंड्रेड कर देंगे। ठीक है, ये हो गया। पाँच से पाँच ये काट दो, पाँच दो दस जीरो, और पाँच से ये काट दो जीरो, तो कितना हो गया, <clears throat> यहाँ पे लिख दे रहा हूँ मैं, ये पंद्रह यहाँ पे इंटू बीस इंटू बीस, ये हमारा पी का मान आ जाएगा। कितना आ गया, पंद्रह, और ये हो जाएगा चार सौ। पेन को क्या हो गया यार, पेन क्यों नहीं चल रहा, और पंद्रह चौक साठ, ठीक है, छः हज़ार आंसर आपका आ जाएगा, छः हज़ार आंसर आपका आ जाएगा। ठीक है, इस तरीके से इसको सॉल्व करेंगे। दूसरा क्वेश्चन देखते हैं, देखिए ये तीन साल के लिए पूछ रहा है। देखो आ, इसमें कैसे करेंगे इसको, यदि किसी धनराशि पर पाँच परसेंट वार्षिक की दर से तीन वर्षों के साधारण ब्याज, साधारण और चक्रवृद्धि ब्याज का अंतर दे रखा छत्तीस पॉइंट सिक्स जीरो रुपये है, ठीक है, तो वह धनराशि है। इंग्लिश में देखते हैं, if the difference between simple and compound interest on a sum of money at five percent per annum for three year is rate thirty six point six zero then the principal of. ठीक है, चलो ये इसी तरीके का डेटा है। ठीक है, देखो सबसे पहले क्या करेंगे, आपको दे रखा है रेट कितना दे रखा है पाँच परसेंट, जो दे रखा है वो लिख लो पहले। तीन साल, टाइम कितना है थ्री ईयर, और उसके बाद चक्रवृद्धि अब एस आई और चक्रवृद्धि मतलब एस आई और सी आई का जो रेश वो दे रखा है, हम दे रखा है डिफरेंस, वो दे रखा है आपको thirty six point six zero, ठीक है। ये क्या है, एस आई और सी आई का डिफरेंस होता है। तो यहाँ पे देखो, और पी आपको फाइंड करवा रहा है, ठीक है, पी आपको फाइंड करवा रहा है। चलो कैसे करेंगे, इस तीन साल के लिए, जैसे आप तीन साल दे रखा हो तो तीन साल के लिए एक फॉर्मूला लगाते हैं, डी बराबर P R square upon hundred square. देखो ये सेम होता है, ये दो साल के लिए, ये तीन साल के लिए। इसमें क्या कर देते हैं, तीन सौ प्लस आर अपॉन हंड्रेड कर देते हैं, बस तीन साल के लिए हो जाता है ये, ठीक है। बस अब क्या करेंगे, वैल्यू रख दो, डी बराबर कितना है अपना thirty thirty six point six zero, P आपको निकालना है, आर कितना है, आर हमारा है पाँच, तो पचम पच्चीस हो गया ऊपर, नीचे हो जाएगा हंड्रेड, हंड्रेड इंटू हंड्रेड क्योंकि हंड्रेड स्क्वायर है, और तीन सौ आर, तीन सौ आर कितना है पाँच, तो तीन सौ पाँच हो जाएगा इधर, अपॉन नीचे कितना हो जाएगा सौ, ठीक है। अब देखो काटना है, यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्या करो आप, पॉइंट हटा दो, यहाँ पे नीचे दो जीरो हो जाएंगे, तो ये सौ से सौ काट दो एक, ठीक है, पच्चीस चौका सौ ये काट दोगे, ठीक है। अब क्या करोगे आप, यहाँ पे इसका तीन सौ पाँच, ये तीन सौ पाँच से देखो ये काट के देखो कितने बार जाएगा, तीन सौ पाँच को आप पाँच छः के तीस, चलो इसको इस तरीके से करते हैं, अभी इसको गुणा करते हैं इधर,
पाँच से काट दो।
हाँ इससे गुणा करते हैं। देखो पाँच से काटो पहले, पाँच छः के तीस और पाँच एकम पाँच, इधर से काट दो इसको, पाँच छः के तीस, ठीक है, नहीं पाँच सत्ते पैंतीस हो जाएगा, सात बार कट जाएगा ये, तो कितना बचेगा, एक बचेगा, पाँच तिया पंद्रह और फिर एक बचेगा, पाँच दूनी दस, इतना आ गया, ठीक है। और यहाँ पे देखो फिर इसके बाद गुणा करेंगे, सात तीन दो गुणा चार, ये वाला चार, ठीक है, गुणा सौ बट्टे इकसठ। अब देखो काट के देखो इसको कितने बार कटेगा, इकसठ का हमें भाग देना है इसमें, कितने बार कटेगा, हो जाएगा कि नहीं, इकसठ का और बारह में गुणा करेंगे, बारह एकन बारह, बारह छिंग बहत्तर, बारह एकन बारह की एक, हाँ से बारह की दो हासिल एक, बारह छिंग बहत्तर एक तिहत्तर, ठीक है, ये अपना कटेगा बारह बार, ठीक है। इकसठ का जो हम करेंगे ये बारह बार कटेगा, तो बारह चौक अड़तालीस, अड़तालीस इंटू सौ करेंगे, ठीक है, तो कितना आ जाएगा आपका फोर एट जीरो जीरो, ठीक है। ये पेन को क्या हो गया है, पेन ऐसे चल और नहीं रहा है, ठीक है। ये आपका आंसर आ जाएगा अड़तालीस सौ, जो कि आंसर आपका चौथा ऑप्शन, ठीक है। अब देखिए मैं आपको दो क्वेश्चन पूछ रहा हूँ, ठीक है, दो क्वेश्चन का आंसर आप बताना, सेम टू सेम ऐसे क्वेश्चन है, देखिए कैसे क्वेश्चन है वो।
देखो भाई, किसी धनराशि के 9% वार्षिक दर से दो वर्ष के चक्रवृद्धि तथा साधारण ब्याज का अंतर एक सौ उनतीस पॉइंट सिक्स जीरो है, वह धनराशि क्या, धनराशि क्या होगी, ठीक है। ये आपको आंसर बताना है। क्वेश्चन नंबर ये तीन है और ये क्वेश्चन नंबर ये चार है। देखिए यहाँ पे तो इंग्लिश में देखिए, the difference between compound and simple interest of a sum of money at nine percent per annum for two years one twenty nine point six zero that money amount is. तो ये आपको आंसर बताना है इसका कमेंट बॉक्स में तीन का सेम टू सेम दू, जैसे दूसरा पहला किया था अपन ने वैसे ही होगा, ठीक है। इसका बाद देखिए क्वेश्चन नंबर चार जो हमने दूसरा किया था उस तरीके से होगा। यहाँ पे कह रहा है किसी धनराशि के पाँच प्रतिशत वार्षिक दर से तीन वर्ष के चक्रवृद्धि ब्याज तथा साधारण ब्याज का अंतर एक सौ बाईस रुपये है, वह धनराशि है, ठीक है। The difference between the compound interest and simple interest on a sum of a money at five percent per annum for a three year is rate one twenty two the amount is. तो इसका आंसर आपको बताना है, ठीक है। तीन और चार का आंसर आप कमेंट बॉक्स में बताना, देखिए कौन करके बताता है इसको। चलिए, तो वीडियो कैसा लगा आप लाइक कर देना, ठीक है। वीडियो को लाइक करना जरूर और चैनल को सभी लोग सब्सक्राइब जरूर कर लेना। आपको डेली आपको तीन से चार क्वेश्चन मिलेंगे एक नए पैटर्न पे, ठीक है। चलिए।